क्लास 10 के exercise 2.3 का question number 2 है हमारे सामने जिसमें करा है check whether the first polynomial is a factor of the second polynomial by dividing the second polynomial by first polynomial हमें check करना है कि जो first polynomial यानि कि ये first polynomial जो है ये second polynomial का factor है या नहीं इस polynomial का factor है या नहीं और check कैसे करना हमें divide करके divide करना हमें second polynomial इस polynomial को first polynomial इस polynomial से ठीक है तो अगर हम divide करेंगे remainder 0 बचेगा तो ये factor होगा अगर remainder 0 के अलावा कुछ भी different होगा 0 से तो ये factor नहीं होगा तो इसके total 3 parts है तीनों parts को इसी वीडियो में solve किया जाएगा इस question का first part है जिसमें polynomial दे अगया हमें t square minus में 3 यानि कि इस polynomial से हमें इस polynomial को divide करना है तो ये हो जाएगा हमारा dividend और ये divisor तो dividend को लिख लिए हमें यहाँ पर अंदर और divisor आगया है यहाँ पर बहार तो यहाँ पर term क्या है t square और यहाँ पर है 2t की power 4 यानि कि t की power 4 है तो इसे हमें क्या बनाना पड़ेगा 2t की power 4 बनाना पड़ेगा किस से multiply करेंगे इसे तो इसे multiply करेंगे 2t square से जब 2t square से t square को multiply करेंगे तो यह हो जाएगा 2t की power 4 और उसके बाद जो 2t square है इसको माइनस 3 से भी multiply करना पड़ेगा तो यह माइनस में है और यह प्लस में है तो यह वाली term हो जाएगी cancel उसके बाद 3t की cube as it is आ जाएगा 3t cube उसके बाद minus 2t square minus 2t square में से हमें minus करना है 6t square को तो यह किस तरह से आएगा इस तरह से आप लिखके checker link से minus 2t square में से हमें minus करना है minus 6t square को तो इसे किस तरह जाएगा यह हो जाएगा minus minus plus ठीक है तो यह आजाएगा plus 6t square और minus में 2t square 60 square में से 2t square को minus कर देंगे तो आजाएगा 4t square तो यानि कि इनका जो solution आएगा वो क्या आएगा plus 4t square ठीक है तो plus 4t square और उसके बाद यह दोनों terms जो है यह as it is नीचे आ जाएगी यानि कि minus 90 और minus 12 ठीक है अब हमें t square को किस से multiply करें कि यह 3t की cube हो जाएगा तो इसे multiply करना पड़ेगा हमें 3t से ठीक है तो अब हम इसे multiply करेंगे 3t जब 3t से t square को multiply किया जाएगा तो यह हो जाएगा 3t की cube उसके बाद 3t जो है हमारा यह 3t है इसे minus 3 से भी multiply करना पड़ेगा तो यह minus में है यह plus में plus minus minus और 3 3 जा 9 9t हो जाएगा यह ठीक है तो यह आ गया minus 9t जो same sign वाले हैं वो cut जाएगा यह cancel हो जाएगा और 9t यहाँ पर मी minus का यहाँ पर मी minus का तो यह भी cancel हो जाएगा बचेगा क्या हमारे पास यह है 4t square 4t square और minus में यह 12 यहाँ पर आ जाएगा ठीक है अब हमारे पास यहाँ पर है 4t square और यहाँ पर है सिर्फ t square तो t square को कितने से multiply करें कि 4 t square हो जाए तो definitely इसे 4 से multiply करना पड़ेगा तो हम इसे multiply करेंगे 4 से ठीक है plus 4 तो जब 4 से t square को multiply करेंगे तो यह आ जाएगा 4 t square और 4 से हमें minus 3 को भी multiply करना पड़ेगा यह minus में है यह plus में है तो plus minus minus और 4 3s are 12 तो यह cancel यह cancel remainder आ गया 0 अगर remainder 0 है तो हम कह सकते हैं कि ये वाला polynomial इस polynomial का factor होगा yes it is factor of this polynomial ठीक है तो इस का answer आएगा yes अब देखते हैं इसका second part, second part में हमें divide करना है x square plus 3x plus 1 इस से हमें divide करना है इस polynomial को, तो ये है अमारा dividend ये है divisor so यहाँ पर है x square और यहाँ पर है 3x की power 4 तो x की power 4 है 3x की power 4 तो x square को हमें किस से multiply करना पड़ेगा यहाँ पर यहाँ पर करना पड़ेगा 3x square से 3x square से इसे multiply करेंगे तो यह हो जाएगा 3x की power 4 उसके बाद 3x square से हम 3x को भी multiply करेंगे तो सबसे पहले 3 3 जा 9 और x को x square से multiply करेंगे तो हो जाएगा x cube यानि कि plus का 9x cube उसके बाद 3x square को 1 से multiply करेंगे तो ये as it is रहेगा इसमें कोई change नहीं रहेगा तो ये 3x square वनजा 3x square ही ठीक है अब इसे करेंगे solve तो यहां से ये term हो जाएगी cancel 3x की power 4 में से 3x की power 4 minus हो गई तो 0 उसके बाद 5x cube में से हम minus करेंगे 9x cube ठीक है तो ये इस तरह से लिखे हैं आप इसे 5x cube minus में 9x cube तो 5 में से हम छोटे में से बड़े को minus कर रहे हैं तो answer किसमें आएगा minus 4x cube ठीक है 5 में से 9 को minus करेंगे तो minus 4x cube ठीक है तो यहां पर आगया minus 4x cube अब माइनस 7 में से हमें माइनस करना है 3x स्क्वेर को तो माइनस 7x स्क्वेर में से हमें माइनस करना है माइनस करना है 3x स्क्वेर को तो दोनों माइनस के हैं माइनस का ये है माइनस का ये है तो दोनों माइनस के हैं तो साइन कैसा रहेगा माइनस का ही और दोनों क्या हो जाएंगे add हो जाएंगे यह हो जाएगा 10x square ठीक है minus 10x square तो यह यहाँ पर आगया minus 10x square उसके बाद यह additives यहाँ पर आजाएंगे plus 2x plus में 2 अब हम देखते हैं x square को हमें minus 4x cube बनाना है तो इसे किसे multiply करेंगे minus 4x से जब हम x square को multiply करेंगे minus 4x से x square को multiply करेंगे तो यह जाएगा minus 4x cube उसके बाद minus 4x से हम 3x को multiply करेंगे तो यह है माइनस में यह है प्लस में प्लस माइनस माइनस उसके बाद 4 थ्रीजा 4 थ्रीजा 12 और x को x से मल्टिप्लाई करेंगे x स्क्वेर यानि की 12 x स्क्वेर और उसके बाद 4 माइनस 4 x को 1 से मल्टिप्लाई करेंगे तो minus 4x याएगा ठीक है solve करेंगे इसे यह हो गया cancel उसके बाद minus 10x square में से हमें minus करना है 12x square को तो इसे भी आप इस तरह से लिखें just a second इसे आप इस तरह से लिखें minus 10x square में से हमें minus करना है minus 12x square को ठीक है तो minus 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 plus plus 12x square हो जाएगा और minus 10x square 12 में से 10x square को minus करेंगे तो यह हो जाएगा 2x square ठीक है 2x square और इसी तरह से 2x में से हमें minus करना है 2x में से हमें minus करना है minus 4x को तो यहाँ पर भी minus minus यह minus minus हो जाएगे plus और इस तरह से आजाएगा है 2x plus में 4x तो 2 x प्लस 4 x करेंगे तो यह आजएगा 6 x तो यह आगया प्लस 6 x और यह 2 as it is ठीक है अब यहां पर क्या है x square तो हमें x square को 2 x square बनाना है तो इसे कित से multiply करेंगे 2 से ठीक है तो इसे 2 से multiply करेंगे तो यह आजएगा 2 x square उसके बाद 2 को हम 3x से multiply करेंगे तो 2 3 जा 6x और उसके बाद 2 को 1 से multiply करेंगे 2 को 1 से multiply करेंगे तो 2 1 जा 2 तो आप देख सकते हैं याँ पर सभी चीज़े same आई है same sign के साथ तो ये भी cancel, ये भी cancel, ये भी cancel remainder राया 0 तो हम कह सकते हैं कि ये वाला polynomial इस polynomial पॉलिनोमियल का factor होगा ठीक है, so yes इसका answer होगा, ये पॉलिनोमियल का factor है ठीक है so अब है third part तो first और second की तरह ही बिल्कुल इससे solve किया जाएगा, ये होगा अमारा divisor और ये होगा dividend, इसको रखेंगे अंदर और इससे कर देंगे first वाले polynomial से कर देंगे खाल से x की cube को multiply कर देंगे तो यह हो जाएगा x की power 5 और जब x square, अब हमें x square से minus 3 x को भी multiply करना पड़ेगा, तो यहाँआपर minus 3 x, ये minus में है, ये plus में plus minus, minus और 3 x को x square से multiply करेंगे, तो यह हो जाएगा 3 x की cube उसके बाद x square को 1 से multiply करेंगे तो x square को 1 से multiply करेंगे तो x square ही आएगा ठीक है तो यहां से x की power 5 में से x की power 5 को minus कर देंगे यह हो गया 0 और x square यह भी हो जाएगा 0 x square में से x square को minus कर देंगे यह भी 0 बचेगा क्या यहां पर क्या है minus 4 x cube में से हमें minus करना है minus 3 x cube तो इसे इस तरह से लिखें आपके लिया आसान हो जाएगा minus 4 x cube में से हमें minus करना है minus 3 x کی cube को सबसे पहले minus 4 x cube minus 4 x cube और minus minus यह जो है minus minus plus 3 x cube तो minus 4 x cube में से हम kub में हम plus कर दे 3 x की cube तो यह क्या हो जाएगा minus x cube यानि कि minus में x की cube हो जाएगा ठीक है तो यह आ जाएगा minus x की cube और बाकी जो बचे हैं यह 3x और plus 1 as it is यहाँ पर आ जाएगे दोनों को नीचे ले आते हैं तो plus 3x plus 1 अब हम इसको किस से multiply करें यहाँ पर है minus x की cube यहाँ पर x की cube यानि किसे हमें करना पड़ेगा minus x की cube बनाना ही से तो minus 1 से ही से multiply करेंगे तो minus 1 से x की cube को multiply करेंगे तो यह हो जाएगा minus x की cube और minus उसके बाद minus और यह भी minus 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 plus और 3x 1 जा 3x तो यह हो जाएगा 3x और minus 1 minus 1 को 1 से multiply करेंगे तो plus minus माइनस और 1 1 जा 1 यह cancel हो जाएगा यह cancel हो जाएगा उसके बाद 1 यहाँ पर है 1 में से हमें माइनस करना है माइनस 1 को 1 माइनस में माइनस 1 ठीक है तो माइनस माइनस प्लस यानि कि 1 प्लस 1 ज़ा जाएगा 2 remainder आ गया हमारा 2 जो कि 0 के equal नहीं है not equal to 0 तो हम कह सकते हैं कि 1st polynomial जो है वो 2nd polynomial का factor नहीं होगा तो इसका अंतर हो जाएगा 1st polynomial is not factor of 2nd polynomial ठीक है